वेल्कम फ्रेंड मेरा नाम है केयस्त उमर एजुकेशन से जुड़ी इसी तरह की वीडियो के लिए प्लीज स्टुवेंट एड़ा को सस्क्राइब करें और साथ इस बैल आइकन को दवाएं ताकि जब भी मैं कोई अपनी नई वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका नोटिफ वो है सुच भारत अभ्यान को लेकर MHRD ने इगनु को फिफ्ट रैंक दी है सुच भारत के अंदगर्थ विकोज दो अक्टूबर को गांदी जैनती पर सुच भारत अभ्यान के तहट जो MHRD की तरफ से एक लिष्ट जारी किये गई जिसमें इगनु को फिफ्ट रैंक मिली है तो ये इगनु के लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है और ये आपके लिए भी एक अच्छी बात है कि आपकी उनिवर्सिटी सुच भारत में फिफ्ट रैंक पर आई है सेकंड अपडेट जो इंपॉर्ण अपडेट है सभी श्वेंट के लिए वो ये है कि इगनु ने दिसमबर 2018 एक्जाम के लिए टेंटेटिव एक्जाम सेंटर लिस्ट इगनु की वेबसाइट पे पब्लिश कर दी है और साती साथ टेंटेटिव डेट सीट भी इगनु की इगनु की वेबसाइट पे पब्लिश हो गई है इस डेट सीट में आपको दिसमबर 2018 के सभी प्रोग्राम के सब्जेट की एक्जाम डेट मिल लियाएगी आप इसे इगनु की वेबसाइट पे जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और साती साथ मैंने इसके लिए एक सेपरेट वी रेइस्टेशन ओपन हैं वो भी ओनलाइन मोर से तो उनकी जो लास डेट है वो आज के दिन आने 31 अक्टूबर 2018 है तो जिन सभी स्टूएंट में जनवर 2019 सेशन में री रेइस्टेशन नहीं किया है तो प्लीज आज अपना रेइस्टेशन कम्प्रीट कर लें तो आज लास लेट है वो 31 अक्टूबर 2018 है यारी आज का ही दिन सो अभी आपको बेट करना होगा ऐसा भी हो सकता है कि रेइस्टेशन की लास डेट को ना बढ़ाया जाए तो इसलिए आज ही अपना रेइस्टेशन कम्प्लीट करें फौर्थ अप्लेट जो एगनों के तरफ से दिन और अगर आप लेट फिस के साथ इसे फिल करेंगे यानि आज के बाद तो एक नॉमबर से दस नॉमबर के बीच आपको लेट फिस देनी होगी जो की हजार रुपे होगी तो इसलिए अगर आपने अभी तक अपना एक्जाम फिल नहीं किया है तो आज अपना एक्जा अगर इस्टूएंट को चूज करते हैं तो उनको उनकी टूटल फीस में से डिसकाउंट दिया जाएगा यह तो फिप्टीन परसेंट डिसकाउंट उनको टूटल फीस में से मिलेगा अगर इसी अपडेट एक्जाट की तरफ से देखने को मिली है अक्टूबर मन्त में इटल स्टेडी मेटियल को पर्मोट कर रहा है नेक्स्ट इंपोरेंट अपडेट जिसका काफी स्टूएंट विरेट कर रहे थे वह है इगनू बेर्ट को लेके हाली में इगनू ने बेर्ट जनवई 2019 सेशन के लिए एप्लिकेशन फॉर्म रिलीज कर दिये हैं इसके बारे इप्लिकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं 15 नॉवंबर से पहले और यह पूरा प्रोसीजर ओनलाइन है इसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाई हुई है आप उसमें जाकर देख सकते हैं कि किस तरह से आपको ओनलाइन फॉर्म फिल करना है एंट जो लास्ट अप्रीट इ जो स्टूएंट इगनु के मेनेजमेंट प्रोग्राम में एड्मिशन लेना चाहते हैं जैसे कि जो सबसे बड़ा मेनेजमेंट प्रोग्राम है एंबिये उसके लिए आपको ओनलाइन मोड से फिल होगा इसको आप इगनु की ओफिशल वेबसाइट ड़ुर्म फिल कर सकते हैं और यह एप्लिकेशन फॉर्म ओनलाइन मोड से फिल होगा इसको आप इगनु की ओफिशल वेबसाइट www.egnu.ac.in पर जाके फिल कर सकते हैं सो ओवर ओल यह साथ अपडेट एगनु की तरफ से अक्टूबर मन्त में देखने को मिली हैं और यह साथों की साथों बड़ी अपडेट हैं जिनको आपके लिए जानना बहुत जरूरी था लिए जो इस्टूएंट कंटिनिसली वीडियो नहीं देख पाते हैं और अपडे आई होप यह वीडियो इंफोमेशन आपके लिए हेलफुल रही होगी सो मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू सो मैस पर वाचिंग